पिछले लेक्चर तक हम लोगों ने Present Tense का दो टाइप पढ़ लिया था। एक था कि प्रेजेंट इंडेफिनिट TENSE था, जिसमें पहचान था कि हिंदी में अगर ता है, ती है, ते हैं वर्ब के साथ लगा हो तो उसे मान लेंगे कि प्रेजेंट इंडेफिनिट TENSE का है। और रूल जो है उसके बारे में बताया था कि सब्जेक्ट प्लस we one या वी फाइव लगाएंगे और लास्ट में ऑब्जेक्ट रख देंगे। फिर हमने प्रेजेंट कंटिन्यूअस TENSE यानी कि इम्परफेक्ट TENSE पढ़ा था। इसमें था कि रहा हूँ, रहे हैं, रहे हैं लगा रहेगा, तो उसका रूल था कि subject plus is are am plus V four plus object. आज हम लोग Present Perfect Tense के बारे में पढ़ेंगे। तो इधर से प्रेजेंट है, इधर से Perfect, यानी Present Perfect Tense इसका नाम है। इस पूरे कोर्स का लिंक ऊपर आई बटन में दे देंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, वहाँ से जा करके आप शुरू से वीडियोस को देख सकते हैं। तो perfect tense, present perfect, present से तो ये पता चलता है कि लास्ट में हाय हूँ हो लगा रहेगा। देखिए यहाँ पे हूँ लगा हुआ है, हाय हूँ या हो लगा रहेगा। Perfect, Present Perfect यानी कि कुछ ऐसा काम जो पहले हो चुका हो लेकिन प्रेजेंट में हम बता रहे हैं। इसमें क्या है, चुका हूँ, चुके हैं, चुके हैं, या या है, ये है, ये है होता है। जैसे कि मैं आम खा चुका हूँ, कोई पूछ रहा है तो हम बोल दिए कि मैं आम खा चुका हूँ, तो खाया तो पहले लेकिन अभी बता रहे हैं। तो ये जो है चुका है, चुके हैं, चुके हैं, या है, ये है, ये है भी होता है। वह बाजार गया है, तो वह बाजार गया है, जा चुका है, है ना, लेकिन अभी हम बता रहे हैं। तो इसी को कहा जाता है Perfect Tense. तो पहचान ये हो गया। इसमें एक एग्जाम्पल देख लेते हैं कि देखिए मैं आम खा चुका हूँ, चुका है, चुके हैं लगा हुआ है, यानी कि ये Present Perfect Tense का है। तो इसका जो है हीरो कौन है, मैं आम खा चुका हूँ, तो मैं एक तरीके से हीरो है, तो मैं जो है इंग्लिश हो जाएगा आई। उसके बाद हम हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं सेंटेंस में, हमने आपको बताया था, देख लीजिए बार बार रिवाइज करना पड़ रहा है। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब या दोनों रहेगा प्लस ऑब्जेक्ट, यही ना सेंटेंस में बताया था, सिंपल सेंटेंस में, तो यही तो है यहाँ भी। देखिए हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे। अच्छा हेल्पिंग वर्ब हूँ है तो हमें I am लगा देना चाहिए, I am. उसके बाद खा चुका मेन वर्ब लगाएंगे, खा चुका, खाना, खाना एक तरह का काम है, खा चुका। और आपको हमने जब वर्ब फॉर्म पढ़ाया था तो उसमें एक बताया था कि चुका, चुके हो, इस टाइप से जो होता है उसमें we three होता है, we three होता है। इट का आपने वर्ब फॉर्म याद भी किया होगा, it, eight, eaten, तो इटेन जो है we three था, ate, E T E, ate जो है we to होता है, ठीक है। तो it, eight, eaten आपने याद किया होगा, तो इटेन जो है we three है, तो चुका लगाना है तो we three लगा देंगे, तो I am eaten और बाकी जो है ऑब्जेक्ट लास्ट में a mango, I am eaten a mango. इसका इंग्लिश तो ऐसे होना चाहिए, जो सिंपल तरीका, जो ट्रिक हमने बताया हुआ है उसके अनुसार।
लेकिन यहाँ जो है एक स्पेशल टाइप का हेल्पिंग वर्ब लगता है जिसका नाम है हैव या हैज़। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, एम नहीं लगेगा, चुका है, चुके हैं, चुके हैं में हैव या हैज़ लगाते हैं, क्योंकि हैव या हैज़ ना एक तरीके से प्रदर्शित करता है कि काम खत्म हो गया है, समझ में आया? तो एम नहीं लगेगा, क्या लगेगा? हैव लगेगा या हैज़। अब हैव कहाँ लगेगा, हैज़ कहाँ लगेगा? तो हैज़ समझ लीजिए एक तरीके से सिंगुलर है और have plural है। तो आपको हमने बताया था कि थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर जो होता है, ही सी इट या कोई नाम हो, उसमें जो है वही सिंगुलर होता है, तो उसमें हैज़ लगेगा, बाकी सब में हैव लगेगा। हालांकि एक ग्राफ से भी बता दिया था कि आई के साथ क्या लगता है, have, you के साथ भी हैव लगता है, तो I have लगा दिए, तो बाकी सब वही है, I have eaten a mango. तो रूल बन गया कि सब्जेक्ट प्लस हैज़ या have, हैज़ कहाँ लगेगा? थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में, और हैव लगेगा बाकी सब के साथ, और we three plus object. तो थोड़ा सा ध्यान रखना है कि है, हूँ, हो का इंग्लिश आप ई जा रहा है इसमें मत लगा दीजिएगा, गलत हो जाएगा। हैव या हैज़ लगाइएगा, बस आपका हो गया। अब देख लीजिए ये तो सिंपल सेंटेंस ही है ना, सिंपल बोल रहे हैं मैं आम खा चुका हूँ, इसमें नहीं क्वेश्चन ये सब तो नहीं लगा हुआ है ना। देख लीजिए सिंपल सेंटेंस में भी यही होगा ना, मैं आम खा चुका हूँ। इसका जो है फार्मूला जो हमने सबसे पहले बताया था कि सब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब प्लस सब्जेक्ट दोनों भी रह सकता है। तो देख लीजिए यहाँ पे I have eaten a mango, helping verb जो है यहाँ पे स्पेशल आ गया, हैव या हैज़ लगता है, बाकी जो है we three लगेगा प्लस सब्जेक्ट, खत्म कहानी। तो I have eaten a mango. बाकी आपको निगेटिव बनाना है तो हैव हेल्पिंग वर्ब है उसमें नॉट लगा दीजिए, तो I have not eaten a mango, देख लीजिए। उसके बाद इंट्रोगेटिव लगाना है तो जो है हेल्पिंग वर्ब है उसको उठा करके बाहर कर दीजिए, तो have I not eaten a mango, क्या मैं आम खा चुका हूँ। उस तरीके से निगेटिव इंट्रोगेटिव लगाना है तो जो है कि I have not eaten a mango जो निगेटिव सेंटेंस है उसमें से हैव बाहर निकाल दीजिए, तो have I not eaten a mango, क्या मैं आम नहीं खा चुका हूँ। उसी तरीके से डब्ल्यू एच क्वेश्चन लगाना है तो जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस था have I not eaten a mango उसमें डब्ल्यू एच लगा दीजिए कि क्यों मैं आम खा चुका हूँ। इसी, इसी तरीके से निगेटिव इंट्रोगेटिव लगा, इसी तरीके से निगेटिव डब्ल्यू एच लगाना है तो बस जो निगेटिव इंट्रोगेटिव सेंटेंस था उसमें डब्ल्यू एच लगा दीजिए, बस ख़त्म कहानी, यही तो है। तो कहने का मतलब है अगर आपको हिंदी में सेंटेंस मिलता है तो एक तो तरीका है चुका है, चुके हैं, चुके हैं लगा हो तो वो मानेंगे कि Present Perfect Tense का है, तो उसमें फार्मूला लगाएंगे सब्जेक्ट have या has plus V three plus subject. या फिर ऐसे भी कर सकते हैं कि जो है कि मैं आम खा चुका हूँ है तो आई लगाएंगे और यहाँ से हैव या हैज़ लगाएंगे, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, हैव या हैज़ लगाएंगे और खा चुका का ईटन लगाएंगे और मैंगो लगाएंगे, हो जाएगा इसे भी।
उसी तरीके से इंग्लिश में अगर दिया हुआ हो कि I have eaten a mango, तो सबसे पहले देख रहे हैं कि सब्जेक्ट है, उसके बाद हैव या हैज है, उसके बाद वी थ्री है। देख लीजिए ये जो रूल याद रहेगा तो समझ में आ जाएगा कि Perfect Tense का है, यानी कि चुका है चुके हैं लगाना है हिंदी में, तो बस वर्ब के साथ चुका है चुके हैं लगा देंगे। तो मैं सबसे पहले सब्जेक्ट मैं, उसके बाद सबसे ऑब्जेक्ट, तो मैं एक आम, और उसके बाद मेन वर्ब खा चुका, और इसका मीनिंग क्या निकलेगा, हूँ निकलेगा, चुका हूँ चुके हैं। थोड़ा सा ध्यान रखना है बस। अब आप पेज नंबर 70 पे एक्सरसाइज नंबर 112 दिया है, 112 से लेकर के एक्सरसाइज नंबर 114 तक आप कर सकते हैं बेसिक इंग्लिश ट्रांसलेशन में। तो इसे जो है आप बैठ करके घर पे कीजिए, जितना एक्सरसाइज कीजिएगा और अच्छा रहेगा और ज़्यादा कॉन्फिडेंस और ज़्यादा जल्दी याद होगा। ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल रेवोल्यूशनरी doctor के नाम से है, उस पर आपको मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, वहाँ से आप जा करके उसे डाउनलोड कर सकते हैं और हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर लीजिएगा। इस पूरे कोर्स का हमने प्ले लिस्ट बना दिया है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ऊपर आई बटन में भी दे देंगे और यहाँ जो है आप क्लिक करके भी देख सकते हैं। धन्यवाद।